सो आइए देखते हैं इसको। देखिए, जब दो या दो से अधिक यौगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं, इसके अणुसूत्र समान होंगे परंतु उसमें उपस्थित क्रियात्मक समूह भिन्न होते हैं, उसमें जो क्रियात्मक समूह होंगे वो भिन्न होंगे, तो इन यौगिकों को क्रियात्मक समूह समावयवी कहते हैं। इस तथा इस घटना को इस घटना को क्रियात्मक समूह समावयवता कहते हैं। तो आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसमें क्या होगा, अणुसूत्र समान होंगे पर जो क्रियात्मक समूह होंगे वो अलग अलग भिन्न भिन्न जगह पे होंगे, यौगिक जो अलग अलग भिन्न भिन्न होंगे। तो आइए देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें उदाहरण के लिए अणुसूत्र क्या होगा, कार्बन संख्या दो होगी और हाइड्रोजन संख्या छः होगी और ऑक्सीजन संख्या एक होगी। तो इसमें निम्नलिखित प्रकार की समावयवता पाई जाती हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे C H three C H two O H, इसमें देखिए कार्बन संख्या कितनी है दो और हाइड्रोजन संख्या कितनी है तीन दो पाँच एक छः और ओ ऑक्सीजन संख्या एक। तो इसको देख क्या देखिए क्या पढ़ेंगे, एथिल एल्कोहल, इसको पढ़ेंगे एथिल एल्कोहल एल्कोहल। उसके बाद अगला देख लीजिए C H three single bond O C H three, इसको बोलेंगे डाई मैथिल ईथर। इसमें सी एच थ्री कितना है, दो है, डाई मैथिल ग्रुप तो दो है तो दो, और ओ ग्रुप जुड़ा है एथिल तो एथर, तो डाई मैथिल ईथर। तो इसमें एक्सेप्शन देख लीजिए, समान समान सामान्य सूत्र रखने वाले भिन्न सजातीय श्रेणियों के सदस्य क्रियात्मक समूह दर्शाते हैं। समान समान और सूत्र रखने वाले भिन्न सजातीय श्रेणी के सदस्य क्रियात्मक समूह समावयवता दर्शाते हैं। तो आइए इसका अगला देख लेते हैं जो चौथा है। चौथा है हम लोगों का मध्या मध्यावयता मध्यावयता। तो आइए देख लेते हैं मेटामेरिज्म क्या होता है। देख लीजिए, किसी किसी विशेष क्रियात्मक समूह के पारितः एल्किल समूहों में भिन्नता के कारण भिन्नता के कारण किसी विशेष क्रियात्मक समूह के किसी विशेष क्रियात्मक समूह के परितः एल्किन समूहों में भिन्नता के कारण जो समावयता उत्पन्न होती है, किसके किसके भिन्नता के कारण, एल्किल समूहों के भिन्नता के कारण जो समावयता उत्पन्न होती है उन्हें मध्यावयवी या मेटामेरिज्म कहते हैं तथा ये घटना मध्यावयवता कहलाता है। तो आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। मध्यावयवता का एग्जाम्पल ऐसे देख लेते हैं हम लोग। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है सी एच गुणसूत्र अणुसूत्र C H four H ten, carbon संख्या चार, हाइड्रोजन संख्या दस और ऑक्सीजन संख्या एक। तो इसमें देखिए दो प्रकार का, तीन प्रकार का देखिए दिखाया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे example C H three C H two single bond O C H two C H three. तो इसमें देख लीजिए कितने कार्बन संख्या कितनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, चार कार्बन संख्या है और इसमें मैथिल ग्रुप कितना जुड़ा है, दो जुड़ा है। मैथिल ग्रुप जो दो जुड़ा है और ओ एक अगला है, तो इसको ईथर पढ़ते हैं। तो इसका नाम क्या होगा, di ethyl di ethyl ether. तो अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका। इसको दो प्रकार से देख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं इस वाले एग्जाम्पल में। आइए इसको दूसरा देखते हैं। C H three single bond O C H three single bond C H three C H three. इसमें कितना है डाई, इसमें भी मैथिल ग्रुप दो है और मैथिल ग्रुप दो है और कार्बन संख्या चार है और ऑक्सीजन संख्या एक है। तो इसको पढ़ेंगे methyl isopropyl, methyl isopropyl ether. तो इसका दूसरा है इसी प्रकार अणुसूत्र सी कार्बन संख्या चार, हाइड्रोजन संख्या ग्यारह, नाइट्रोजन संख्या एक के निम्नलिखित समावयवता संभव है, निम्नलिखित समावयवता संभव है। तो देख लेते हैं C H three C H two single bond N H single bond C H two C H three. इसमें देख सकते हैं मैथिल दो है, कार्बन संख्या चार है और एन की संख्या एक है और हाइड्रोजन संख्या ग्यारह है। तो इसको क्या पढ़ेंगे, इसमें दो मैथिल है तो दो di ethyl di ethyl amine, di ethyl amine इसको पढ़ेंगे, इसका आईपीएससी नाम होगा। तो दूसरा देख लीजिए अगला C H three single bond N H single bond C H two C H two C H three. तो इसमें देख लीजिए आप कार्बन संख्या कितनी है चार, हाइड्रोजन संख्या कितनी है तीन, तीन छः सात आठ नौ दस एक ग्यारह और एन है एक नाइट्रोजन। तो इसको पढ़ेंगे मैथिल एन प्रोपिल एमीन। तो आइए इसका अगला भाग देखते हैं, अगला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल सॉरी इसका अगला जो भाग है वो देखते हैं, पांचवा है चलायता टैटोमेरिज्म, टैटोमेरिज्म। तो देख लीजिए, देख लेते हैं टैटोमेरिज्म क्या होता है। तो वह परिघटना जिसमें दो या दो से अधिक क्रियात्मक समूह, क्रियात्मक समूह समावी एक दूसरे से सरलता से परिवर्तित हो जाते हैं। मतलब वह परिघटना जिसमें दो क्रियात्मक समूह, ठीक है, दो क्रियात्मक क्रियात्मक समूह एक दूसरे में सरलता से परिवर्तित हो जाते हैं, सरलता से परिवर्तित हो जाते हैं तथा परस्पर साम्य की अवस्था में रहते हैं। और परस्पर कौन सी अवस्था में रहते हैं, साम्य अवस्था में रहते हैं। तो इससे क्या कहते हैं, चलावयता कहलाता है तथा यह यौगिक चलावयवी कहलाते हैं। तो आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग।
तो चलिए देखते हैं इसका एग्जाम्पल। इसमें कुछ और एक्सप्रेशन है वो देख लेते हैं। चलावयवों के चलावयवों के समानता ए हाइड्रोजन परमाणु तथा युग्म आबंध के स्थान में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सोडियम के सापेक्ष भिन्नता पाई जाती है। तो जो जो इस कार्बन की संरचना सूत्र में होगा ना, तो वो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा सल्फर में भिन्नताएँ पाई जाएँगी, ठीक है। तो यद्यपि चलावयवता कई प्रकार की होती हैं, परंतु इसमें से सबसे प्रमुख है की, कीटोनॉल कीटोनॉल चलावयवता कीटोनॉल चलावयवता, जिसमें समान यौगिक में कीटोनों तथा एथेनॉल समान रूप से उपस्थित रहते हैं। इसमें क्या रहते हैं, जिसमें यौगिक के कीटोन तथा इनाल रूप समावस्था में साम्य अवस्था में उपस्थित होते हैं। तो आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। उसके बाद है छठा हमारा है वलय श्रृंखला समावयवता। वलय श्रृंखला समावयवता, रिंग चैन ISOMERISM. तो इसको कहते हैं, इसे किसे कहते हैं, ऐसा अणुसूत्र वाले, समान अणुसूत्र वाले, इसके अणुसूत्र क्या होंगे, उनकी संख्या समान होगी। ऐ समान अणुसूत्र वाले ऐसे यौगिक जिनकी विलय तथा श्रृंखला संरचनाएँ होती है, जिसमें श्रृंखला बनेगी, चैन बनेंगे, ठीक है, वो जैसे चैन बनेंगी, विलय श्रृंखला समता दर्शाते हैं तथा ये विलय श्रृंखला समता कहलाते हैं। उदाहरण के लिए C H six C H six अणुसूत्र में दो समावयवता पाई जाती हैं। तो आइए देख लेते हैं हम लोग सी एच सिक्स अणुसूत्र में कौन कौन सी समावयवता पाई जाती हैं। तो देखते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं उदाहरण के लिए H two C C H two single bond single bond C H two. जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला ग्रुप, जैसे कि देख सकते हैं C H two C H, इसमें एक रिंग बन रहा है, देख रहे हैं आप, ये एक त्रिभुज जैसा रिंग बन रहा है जो गोला बन रहा है, तो इसलिए इसको, इसका नाम होगा साइक्लोप्रोपेन। एक यहाँ पे अगला एग्जांपल देख सकते हैं, दूसरा propene, C H three single bond C H three double bond C H two. जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कार्बन संख्या कितनी है, तीन है, कार्बन संख्या तीन है और इसमें डबल बॉन्ड जुड़ा है तो क्या होगा इसमें, प्रोपीन। तो आइए इसका अगला पार्ट देखते हैं, स्टेरियो ISOMERISM. स्टेरियो ISOMERISM त्रिविम समावयवता, स्टेरियो ISOMERISM. तो आइए देख लेते हैं क्या होता है, किसे कहते हैं। वे यौगिक जिनके अणुसूत्र एवं संरचना सूत्र समान होते हैं। अब इसमें देखिए अणुसूत्र भी समान होंगे और संरचना सूत्र भी समान होंगे।
परंतु उनके अणुओं या उनके अणुओं या समूहों की आकाशीय व्यवस्था भिन्न होती है। आकाशीय व्यवस्था भिन्न होती है। आकाशीय व्यवस्था भी बताएँगे आपको, त्रिविम समावयवता कहलाती है। जैसे तो यह था, यह घटना समावयवता कहलाता है। त्रिविम समावयवता को निम्न दो प्रकार के दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो इस समावयवता को दो बराबर भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो आइए देखते हैं क्या क्या है। पहला है ज्यामिति समावयवता, ज्योमेट्री ISOmerism, ज्योमेट्रिकल ISOmerism. तो इसमें देखिए समान अणुसूत्र तथा संरचना वाले ऐसे यौगिक जिनमें द्विआबंध के परितः परमाणुओं या समूहों की अंतर आकाशीय व्यवस्था पाई जाती है, ज्या ज्यामितीय समावयवता कहलाती है। ठीक है, इसमें क्या होगा, इसमें भी अणुसूत्र और संरचना समान होंगे और इनके यौगिक में द्वि द्वि आबंध के परितः परमाणु की समूहों की अंतरा आकाशीय व्यवस्था भिन्न होती है, अंतरा आकाशीय व्यवस्था भिन्न होती है। तो आइए देख लेते हैं अंतरा आकाशीय व्यवस्था एग्जाम्पल के द्वारा कैसे भिन्न होती हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अंतरा आकाशीय संरचना, अंतरा आकाशीय संरचना देख सकते हैं। जैसे कि आप निम्न दो ज्यामितीय समावयवता संभव है, C H three C C H double bond C H C H three H three six समपक्ष टू ब्यूटीन। इसका दूसरा देख लीजिए, बस इसका स्ट्रक्चर समान है, बस इसके ए, क्या होता है, इसके अंतरा आकाशीय भिन्नताएं पाई जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं आपकी ये यहाँ पे सी एच थ्री यहाँ पे उपस्थित है एक में, सी एच थ्री यहाँ पे उपस्थित है एक में, पर इसमें देख लीजिए सी एच थ्री दोनों एक ही स्ट्रेट लाइन में उपस्थित है। यहाँ पे इस तरह उपस्थित है, यहाँ पे इस तरह उपस्थित है। तो इसी को कहते हैं अंतरा आकाशीय भिन्नताएं। अगर ये दोनों समान रहते तो इसमें अंतरा आकाशीय भिन्नताएं नहीं, इसके जगह पे ये रहता तो इसमें अंतरा भिन्नताएं नहीं पाई जाती, पर ये अलग अलग है, एक स्ट्रेट लाइन में हो रहा है और एक टेढ़े लाइन में हो रहा है। तो जैसे देख सकते हैं आप। तो आइए इसका अगला पार्ट पढ़ते हैं, ऑप्टिकल ISOmerism. ऑप्टिकल ISOmerism देखते हैं, ऑप्टिकल ISOmerism कैसे कहते हैं। देखिए तो इसको कहते हैं प्रकाशिक समावयवता से संबंधित महत्वपूर्ण शब्दावली है। ठीक है, प्रकाशिक समावयवता जो हम पढ़ने वाले हैं उससे संबंधित कुछ मुख्य मुख्य शब्दावली जिसको हमको जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो पहला है ISOmerism, प्रकाशीय समावयवता से संबंधित महत्वपूर्ण शब्दावली निम्नलिखित है। तो आइए देख लेते हैं उस शब्दावली कौन कौन सी है। तो आइए देखते हैं। पहला है समतल ध्रुवीय प्रकाश, समतल ध्रुवीय प्रकाश, plane polarised light, plane polarised light. तो देख लेते हैं, वह प्रकाश जिसमें मध्य कण समान, वह प्रकाश जिसमें मध्य कण समान तल में कंपित हो करते हैं, समान तल में कंपित करते हैं, समतल ध्रुवीय प्रकाश कहलाता है। इसे साधारणतः प्रकाश को निकाल निकाल प्रिज्म से गुजारकर प्राप्त किया जा सकता है। तो वह प्रकाश देख लीजिए, वह प्रकाश माध्यम के कण, वह प्रकाश जिसमें माध्यम के कण समान, माध्यम के कण होंगे समान होंगे और तल में कंपित करते हैं, एक ही तल में, मतलब एक ही तल में कंपित करते हैं, समतल ध्रुवीय प्रकाश कहलाता है। इसे साधारण प्रकाश को निकाल प्रिज्म, निकाल प्रिज्म से गुजारा जा सकता है। तो आइए देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल। जैसे कि आप देख सकते हैं साधारण प्रकाश, साधारण प्रकाश जैसे कि चित्र देख सकते हैं आप ये लोग साधारण प्रकाश का, और यह निकाल प्रिज्म की सहायता से हम लोग इसको स्ट्रेट लाइन में ऐसे परिवर्तित कर सकते हैं। अगर निकाल प्रिज्म यहाँ पे होगा, इस, इस प्रकार का एक प्रिज्म होता है, ठीक है, एक प्रिज्म होता है, उसको इस प्रकार के यहाँ रखेंगे तो इस, इस प्रकार का स्ट्रेट लाइन एक प्राप्त होगा। तो इसका अब दूसरा है ध्रुवण ध्रुवणता, ध्रुवण ध्रुवणता, ऑप्टिकल एक्टिविटीज, एक्टिविटी, ठीक है। तो देख लेते हैं, समतल ध्रुवता प्रकाश के तल के बाईं तथा दाईं ओर घुमाने का गुण ध्रुवणता कर्ता कहलाता है। मतलब इसमें क्या होगा, जो समतल ध्रुव होगा ना, उसको बाईं से दाईं ओर घुमाने का गुण आता है, गुण उपस्थित रहता है, तो इसे घूर्ण आपूर्णक पदार्थ कहते हैं, कहलाते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल। इसके बाद है हमारा अगला है थ्री, तीसरा नंबर है दक्षिण ध्रुव गुणता, दक्षिण ध्रुवण गुणपूर्वक। तो वे यौगिक जो समतल ध्रुवीय प्रकाश के तल में दाईं ओर अर्थात दक्षिण, दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज दिशा में घूमते हैं, दक्षिणा ध्रुव आपूर्ण यौगिक कहलाते हैं। इन्हें यौगिकों के नाम में पूर्व प्लस या डी लिखकर प्रदर्शित किया जाता है। तो इसमें क्या होगा, वे यौगिक जिसका समतल ध्रुव प्रकाश के तल दाईं ओर, दाईं ओर रहेंगे, ठीक है, अर्थात दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त दिशा में घूमते हैं, दक्षिण, दक्षिण ध्रुवण घूर्णक यौगिक कहलाते हैं। इन्हें इनके, इनके, इनका नाम लिखने से पहले प्लस या डी का लिखकर इसको प्रदर्शित किया जाता है। तो आइए इसका चौथा देख लेते हैं। अब चौथा है वाम ध्रुवण घूर्णक, घूर्णक। तो देख लेते हैं, वे यौगिक जो समतल ध्रुवीय प्रकाश की तल से बाईं अर्थात वामावर्त वामावर्त एंटी क्लॉकवाइज, ये उल्टा चलेगा, क्लॉकवाइज नहीं चलेगा, जैसे घड़ी की सुई चलती है ना उस तरह नहीं चलेगा, ये उल्टा चलेगा, एंटी क्लॉकवाइज है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि घड़ी की सुई, घड़ी की सुई इस तरह चलती है, पर ये चलेगा इस तरह, ठीक है, ये उल्टा चलेगा इस तरह, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं इसको। तो ये उल्टा बाईं ओर अर्थात एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घूमते हैं, वामाध्रुवण यौगिक कहलाते हैं। इन्हें यौगिक को लिखने से पहले माइनस या सेवन लिख के इन्हें प्रदर्शित किया जाता है। इनके यौगिक के नाम लिखने से पहले माइनस या सेवन लिख के प्रदर्शित कर देंगे तो समझ जाएँगे। तो क्या होगा, वाम ध्रुवण घूर्णक। इसका पांचवा और लास्ट देख लेते हैं हम लोग, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विशिष्ट ध्रुवण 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 स्पेसिफिकल स्पेसिफिक ऑप्टिकल रिएक्शन रेटोशन रेटोशन सॉरी रेटोशन। तो देख लीजिए, किसी यौगिक के एक ग्राम प्रति लीटर सांद्र वाले विलयन में एक डेसिमल लंबी नल, नील लंबी नील में रखकर उसमें ध्रुवण प्रकाश को गुजारने पर ध्रुवीय प्रकाश का तल जिस कण पर घूम जाता है उस कोण को पदार्थ का विशिष्ट ध्रुवण कोण कहते हैं। तो जैसा कि आप मान लीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए इसको, किसी यौगिक के एक ग्राम प्रति लीटर सांद्रण वाले विलयन में एक डेसिमल लंबी नील में रखकर उसमें ध्रुवण प्रकाश को गुजारने पर ध्रुवित प्रकाश का तल जिस कोण पर झुकता है या मुड़ता है, झुकता है या मुड़ता है, उस कोण को उस पदार्थ का विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन का कहते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमने एक विलयन लिया है इसमें, ठीक है, और इसमें ए, एक डेसिमल, एक डेसिमल क्या मिला है हमने इसमें, ए, लंबी नील। तो इसमें मान लीजिए एक डेसिमल लंबी नील मिला दिया, फिर इसमें से प्रकाश गुजारेंगे तो ये थोड़ा सा मुड़ जाएगा, ठीक है, ये थोड़ा अपने मार्ग से भटक जाएगा, ठीक है। तो जिस, जिस बिंदु पे या जिस पदार्थ में, ए, मतलब जिस तल पे ये मुड़ेगा ना, इस तल को कहेंगे हम लोग ध्रुवण, विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन, विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन कहेंगे। इस स्ट्रेट लाइन को जिस तल पे ये मुड़ेगा इस स्ट्रेट लाइन को क्या कहेंगे, विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये हमारे सारे वीडियो समझ में आएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को प्रेस करें कि आगे आगे हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप अपनी पढ़ाई अच्छे से कर पाएंगे। तो friends thank you for watching this video, take care.